हेलो गाइस, आज हम आए हैं अपनी क्लास ncert की किताब सातवीं जमात यानी सातवीं क्लास के लिए ज़बान, अपनी ज़बान ncert, ओके। और आज हम बात करेंगे, एक चैप्टर है बहार, जिसके शायर हैं, नज़्म है ये, जिसके शायर हैं Afsar Merathi. So now will start. तो आप देख रहे हैं ये बहार लिखा हुआ है उर्दू में, बसंत ऋतु को बहार बोलते हैं, ठीक है। बसंत बोलते हैं हिंदी में और स्प्रिंग बोलते हैं इंग्लिश में। सो, तो देखिए बहार में होता क्या है कि ना गर्मी होती है ना बहुत सर्दी होती है और फूल बहुत खिलते हैं, ठीक है। तो अलग-अलग देश में अलग-अलग इसके मौसम हैं। फरवरी में हमारे यहाँ इंडिया में मनाया जाता है, तो आप समझ सकते हैं। सो, ये एक नज़्म है बहार, जिसका उन्वान है, जिसका टॉपिक है और इसके शायर का नाम मैं आपको, आपको आखिर में बताऊंगा, ठीक है। तो ये पहली लाइन से शुरू करते हैं। आया है बहार का ज़माना, बागों के निखार का ज़माना, कलियां क्या क्या चटक रही हैं, सारी रविशें महक रही हैं, हल्की हल्की ये उनकी खुशबू, फैली हुई है चमन में हर सू। हल्की हल्की ये उनकी खुशबू, फैली हुई है चमन में हर सू। अब ये देखिए फैली, पे दो चश्मी है, फा फा फल वाला फा, ठीक है। अब हिंदी में एक ही फा होता है, या फा कह लो या फा कह लो, है ना। तो हिंदी में फा भी फैली, फैली भी कह सकते हैं, फैली भी कह सकते हैं, ठीक है। कहने वाले कहते भी हैं, सुना होगा आपने कई कई दफ़ा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे उर्दू में फा अलग है और फा अलग है, फा है ना। तो यह है फैली हुई है चमन में हर सू, चिड़िया गाती हैं गीत प्यारे, सुनते हैं फूल चमन के सारे, ठीक है। ये अगला पेज है। कितनी राहत फ़ज़ा हवा है, गोया जन्नत का दर खुला है, खुश खुश हर एक आदमी है, हर शय में बला की दिलकशी है, कैसी दिलचस्प चांदनी है, चांदनी एक नूर की तनी है, हर दिल में उमंग किस कदर है, सब पर ही बहार का असर है, सड़कों पर जो लोग जा रहे हैं, गज़लें अफसर की गा रहे हैं। तो ये थी नज़्म, और जिसके शायर हैं आप देख पा रहे हैं अफसर मेरठी। अफसर इन्होंने अपना तखल्लुस यूज़ किया है, और तखल्लुस के ऊपर ये एक लाइन जो छोटी सी ये निशान आता है, ठीक है। तो देखिए, अ, इन्होंने यहाँ यूज़ भी किया है, गज़लें अफसर की गा रहे हैं, ठीक है। तो ये थी कहानी, और इसमें देखते हैं अल्फाज मायने क्या हैं, किस तरह से हैं, ठीक है। सेवन्थ क्लास की बुक है या ncert की, आपको ये मालूम होना चाहिए। तो देखिए ऐसे कर लेते हैं ताकि आवाज़ दिखाई दे। मायने याद कीजिए। निखार मतलब ताजगी या सफाई या उजलापन या खूबसूरती।
चटक रही हैं का मतलब है खिल रही हैं, कलियों का खिलना, है ना। फूल जब, फूल से पहले कली बनती है, कली जब फूटती है वो, यानी खुलती है कली, छोटी से बड़ी होती है शुरू शुरू में, तो उसको बोलते हैं चटक रहे, चटकना, कली का खिलना, ठीक है। रविशें, रविशें का मतलब होता है रविश की जमा, है ना, रविश की जमा। इसका रविश का क्या है, क्यारियों के दरमियान के रास्ते, यानी कि दो तरफ फूल लगे हैं, दो तरफ अगर फूल लगे हैं, बीच में जो रास्ता होता है उसे बोलते हैं रविशें, है ना। और देखिए ये आपका है हरसू। हरसू मतलब हर तरफ या हर जानिब। रात अफजा बोलते हैं इसको, आराम को बढ़ाने वाला, है ना। बला की दिलकशी, बला की दिलकशी वहाँ यूज़ करते हैं। बला मतलब बहुत ज़्यादा एक तरह से, यानी कि दिल को बेहद लुभाने वाली। उमंग, उमंग बोलते हैं जोश को, वलवला, तरंग, ठीक है, जिससे मतलब जोश आया है देख के किसी चीज़ को, ठीक है। तो ये थे, और ये सब देखिए क्वेश्चन सोचिए और बताइए, यानी कि सवाल और जवाब वाले हैं, क्वेश्चन आंसर वाले पार्ट आ गया ये। तो पहला सवाल है, बागों पर निखार आने की क्या वजह है, ठीक है, बागों पर निखार आने की क्या कारण है, है ना, मतलब यही हुआ। रविशें क्यों महक रही हैं, समझ रहे हैं, ये तो आप सिंपल सा क्वेश्चन है, रविश मैंने आपको बता ही दिया कैसे कहते हैं। सवाल नंबर तीन है, जन्नत का दर खुला, ठीक है, होने से शायरी की क्या मुराद है, यानी होने से क्या मतलब है, जन्नत का दर खुला होने से क्या मतलब है, इसका मतलब ये हुआ सवाल का। तो आप समझ सकते हैं, तारीफ़ हुई है तो जाहिर सी बात है जन्नत जैसी वो आ रही है फीलिंग, इसलिए इन्होंने ऐसा सवाल किया, तो ऐसा इन्होंने बताया भी है नज़म में। बहरहाल सवाल नंबर चौथा, चांदनी कैसी लग रही है, है ना, ये था चौथा। पांचवा है, सड़कों पर जाने वाले लोग क्या गा रहे हैं, ठीक है। तो ये सब थी चीज़ें समझने के लिए, बताने के लिए, ठीक है। बस बाकी मिसरे मुकम्मल कीजिए। मिसरे बोलते हैं शेर व शायरी में जब पहली लाइन होती है, जैसे कि ये एक पहली लाइन है, कितनी राहत फ़ज़ा हवा है, ये एक मिसरा हो गया, ठीक है ना। दूसरा मिसरा, गोया जन्नत का दर खुला है, ठीक है। जो शेर व शायरी या उर्दू की दुनिया में रहते हैं उनको ये पता है सब चीज़ें, जो नए हैं उनके लिए मैं बता ही रहा हूँ, बाकी चीज़ें बनी रही है वीडियो। नीचे लिखे हुए लफ्ज़ों को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। ये पहला है वर्ड जिसको हम लफ्ज़ बोलते हैं उर्दू में, शब्द बोलते हैं हिंदी में। तो पहला शब्द है निखार, दूसरा है चटक, तीसरा है महक, चौथा है हरसू। हरसू मतलब हर तरफ, आपने इसमें लिखा हुआ भी है इसका मीनिंग में। दिलकशी, चांदनी और ये है उमंग। इसके ऊपर आपको मेक सेंटेंस करना है, मेक सेंटेंस वाला है ये पोर्शन।
ठीक है। अब ये जो है ये पढ़ के सुना देता हूँ, पता नहीं किसी किसी में ये आता है, किसी में नहीं आता है। मिसरों को सही तरतीब से लिखकर शेर मुकम्मल कीजिए। सही तरतीब से लिखकर मतलब यह है कि पहले नंबर पर कौन सा आया है, है ना, दूसरे नंबर पर यह है, तीसरे नंबर पर यह है, इन्होंने लिख भी दिया है जिसके बच्चे की ये बुक रही होगी, ठीक है, है ना। बाकी आप मैच कर सकते हैं इससे नज़्म में जो लिखा हुआ है बुक में, ठीक है। अमली काम, इसका कोई मतलब है नहीं है, वैसे पढ़ देता हूँ। इस नज़्म के उन अशार का मफ़हूम लिखिए जो आपको पसंद हो, ठीक है। दूसरा का है, अपने पसंदीदा मौसम पर पांच जुमले लिखिए, यानी कि जो आपका पसंदीदा मौसम है उस पर पांच लाइनें लिखिए, ठीक है। और किसी अब किसी का पसंदीदा मौसम बहार होता है, ठीक है, बहार तो सभी का होता है मेरे हिसाब से। बाकी किसी का सर्दी होता है, किसी का गर्मी भी होता है, है ना, किसी के बरसात भी होता है। और ये सभी मौसम अच्छे होते हैं अपने अपने लिहाज से, ठीक है, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा कोई भी मौसम अच्छा नहीं होता, बहार को छोड़कर। बहार का मौसम तो यह है कि ऑल टाइम ऑलवेज़ अच्छा होता है। पढ़ देता हूँ मैं। इस नज़्म के एक मिसरे में शायर ने बला की दिलकशी लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। इसी तरह इस लफ्ज़ का इस्तेमाल शिद्दत के तौर पर किया जाता है, जैसे बला की गर्मी है, है ना, बला को यूज़ किया जाता है ज़्यादा, मतलब एक्सट्रीमिटी लाने के लिए, ठीक है। उर्दू में बला की उमस है, बला की आंधी है, बला का शोर है, वगैरह वगैरह, या बला की खूबसूरती है, है ना। ये भी मैं अपनी तरफ से बता रहा हूँ, सुना होगा आपने। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके सारी वीडियो देखें और उसके बाद शेयर करें जिसको उर्दू पढ़ने की ज़रूरत है या सेवन्थ क्लास में जो बच्चा है, ठीक है। होती है आपसे मुलाकात, बाय बाय।